क्या डूण रहे हो मेरे अंदर? मेरे जहन में सिर्फ और सिर्फ मंजिल का सुखाम मिलेगा और मेरे बेटे इश्क करना है तो सच्चा कर या तो मुहबत मिलेगी या मुकाम मिलेगा कि तुम क्या जानो कि मां क्या होती है मां हमारी जमी और आसमा होती है मैं तब तक कोशिश खरूँगा जब तक मैं जीत नहाँ जो लोग पानी से नहाते हैं वो सिर्फ कपड़े बदलते हैं जो पसीने से नहाते हैं वो तकदीर बदलते हैं और जो खून से नहाते हैं वो इतिहास बदलते हैं वैसे पढ़ाई में थोड़ा कमजोड था लेकिन लेते के कर ली थी बार मी और यूं तो सपने देखे थे बहुत लेकिन दिल पे छाई आर मी जै भारत कि चार सो में चार पकड़कर वो जाने जाते हैं अपने काम से, यार थोड़ी मेनत और कले, तुभी फोल हीरा डूटती है कोईले की खान से, जैहिन जै भारत। और मेरी तरफ उंगली करके अपना हाथ मजलवा लेना, ये वैबी सूरद से भी गराम है, और मेरी मंजिल से मुझे तूँ क्या रोके का मेरे दुस्मन, मेरे तो सफर ही बेसरम है, जानता हूँ मेरी मंजिल की उडान मेरे पंखों से बड़ी है, लेकिन ये वक्त मुझे कहरा कहता की बटे गवरामत, वो मंजिल भी कुछ खास है जो तरह सामने खड़ी है, रोज रोज इस्टेटस बदलने से, जिंदगी नहीं बदलती, जिंदगी बदलने के लिए, अपना भी एक इस्टेटस होना जरूरी होता है, रोज एक एम बनाओ, और बस उसकी तरफ बढ़ खुदा ने कहा, पुरी दुनिया की दोलत तरे कदमों में रख दूँगा, पर तुझे रहना पड़ेगा अपनी मां से दूर कहीं, मैंने कहा, ए मेरे मालिक, चाहे और कंगाल करते, पर तेरा ये फैसला मुझे मंजूर नहीं गिरालो लेकिन याद रखना बहुत मुझे गिराना क्योंकि मैंने ठोकरों से चलना सीखा है एक सल्यूट उन लड़कों के लिए जो किसी लड़की के पीछे नहीं दोड़ते हैं, बलकि देश के लिए गराउंड में दोड़ते हैं अगर मन्जिल सामने दिख रही हो, तो हम रास्तों को पेचीदा कर देते हैं जरूरत है तेरी, तू साथ दे दे अगर, तो मौझ में हो जाओंगा क्या कहा? फोजी चाहिए, फिक्र मत कर पखली, जल्द ही फोज में हो जाओंगा कि जब मैंने सोचा ही बड़ा है, तो जुकों क्यूं? मन्जिल को पाना ही है, तो रुकों क्यूं? और बाते करना काम है दुनिया का, करने दो, रुकोंगे तो भी कहेगी, रुके क्यूं? चोटी सी उम्र में चर्चे बहुत, चोटी सी उम्र में चर्चे बहुत हैं, जलने वाले राख और चाहने वाले लाख हैं वक्त आने पे सबको जबाब देके जाऊंगा, मैंने कहा, वक्त आने पे सबको जबाब देके जाऊंगा, तुमारा टाइम आएगा, मेरा मैं खुद लाऊंगा पानी से नहीं पसीने से नहंगा और अपना रोल बदल दूँगा जो इंडियर आरमी जोईन करने चाहती है रहती थी जो घर के अंतर आज घर्चोट मिदान में मेहनत लगाती है साव होंगी शहीद वतन के लिए वो भी इंडियन आर्वी की वर्दी चाहती है कभी अगर कोई आपको पागल कहे और आप पर हसे ना तो बुरा मत मानना क्योंकि ये इतिहास गवा है जब भी ये जग किसी पर हसा है ना उसने इतिहास रचाए मेरे हालातों पर मत हस मेरे दोस्त जितनी बार तुने कोशिस भी नहीं की होगी उससे कई ज़ादा बार मैं हार कर खड़ा हो चुका हूँ जिस इंसान को ये लगता है कि उसके सपने बैटे बैटे पूरे हो जाएंगे वो कल भी वही बैटा था